हेलो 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 हेलो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से DEEBHA ACADEMY के इस प्लेटफॉर्म पर और epfo स्पेशल सीरीज में, वो भी G.S. स्पेशल। तो आइए सेट नंबर है तीन और इसी प्रकार से जो बच्चे टारगेट कर रहे हैं ईपीएफओ को प्रैक्टिस करने के लिए डेली रात को दस बजे आ जाया करो, ten ten P M Monday to Friday EPFO special है ये। सिम्मी बोलती है व्हाट्सएप भी किया मैंने सर को, किसको बेटे? ऋषि सर को। चलो कोई बात नहीं, बातचीत करते रहो, बहुत अच्छी बात है बेटे। हे बेटे सिम्मी मेरे बच्चे, मैं भी गलती से, कोई बात नहीं अन्नू आ जाओ। मनीषा मनीष शर्मा नमस्कार मेरे बच्चे, नमस्कार। Rajesh Priya Darshi good evening sir, good evening, स्वागत है जी आप सभी का एक बार फिर से। दिव्यांश राय प्रणाम, प्रणाम जी प्रणाम, गुड इवनिंग भाई। एकता शर्मा जी गुड इवनिंग, स्वागत है जी आपका। हिस्ट्री की क्लास रिमूव क्यों कर दी बेटा? उसमें कुछ टेक्निकल एरर था, स्टाफ ने मेरे को मतलब बताया कि सर ये ठीक से अपलोड नहीं हो पा रहा है यूट्यूब की तरफ से बेटा, शायद उसमें कुछ दिक्कत आएगी लिंक में, तो उस क्लास को कल ले लेंगे फिर, ठीक है। सर आपको व्हाट्सएप किया क्या बेटा? देख लूंगा क्या व्हाट्सएप किया आफ्टर द क्लास या बेटा कल सुबह। निहारिका जी गुड इवनिंग मेरे बच्चे। बी के सुगंधा प्रणाम। धर्मेंद्र यादव जी गुड इवनिंग नमस्कार। जर्नी शशन हेलो। चलो भाई सवाल आने का समय हो चुका है और ये रहा आज का बेहतरीन सवाल आप सभी के सामने। Who among the following attended the International Socialist Congress at Stuttgart in August nineteen oh seven? तो I S C S जो उन्नीस सौ सात में जो एक कांग्रेस अधिवेशन जो हुआ अंतर्राष्ट्रीय स्तर का समाजवादी स्टटगार्ट शहर में, और स्टटगार्ट शहर जर्मनी में है, आ, उसको किसने अटेंड किया था उन्नीस सौ सात में? ऑप्शन आपके सामने, मैडम कामा या सदर शिंजी रावाजी राणा, श्याम जी कृष्ण वर्मा, मैडम कामा, तारकनाथ दास, सरदार शिंजी रावाजी कामा, मैडम कामा और तारकनाथ दास। क्या आंसर लगेगा? सर वीडियो डाल दो एपीओ ईपीएफओ क्रैश कोर्स में जाके चेक करो। आज बेटे अकाउंटिंग की तीन वीडियो डाली है, कहाँ गायब रहते हो बेटे राजेश जी? आज ही डाली है बेटा मैंने। Just go and check out the बेटे योर पेड बैच ग्रुप।
आ, कोई नहीं सिम्मी बेटा, जहां तेरा सिलेक्शन हुआ है मेरे बच्चे, आ, वो आप बेटे व्हाट्सएप कर देना, उसके साथ अपनी अगर फोटो भेजना चाहो तो फोटो, या बेटा रोल नंबर जो भी आपकी इच्छा करें उसे हम बेटे DEEBHA ACADEMY के कम्युनिटी पर पोस्ट करेंगे और बताएंगे कि ये है DEEBHA ACADEMY की शेरनी, टाइग्रेस, बागिन, शिकारी है ये बच्चे। हाँ, करंट अफेयर कल सुबह मिलेगा बेटा। आंसर वैसे बच्चे अलग अलग दे रहे हैं, चलिए पहले ही क्वेश्चन में सस्पेंस कर देते हैं, ये होमवर्क है। अच्छा बता देते हैं, मैडम कामा तो पक्की है, मतलब मैडम कामा ने तो पार्टिसिपेट यानी कि इसमें हिस्सा लिया ही था। अब आपको इस क्वेश्चन के आंसर में ये बताना है, सूरमा बैच नेक्स्ट कब होगा? कल। कल बेटे सभी में एनसीईआरटी में भी ऋषि सर की क्लास है, आ, पेड बैच की मतलब बात कर रहे हैं हम, सूरमा में भी है और बेटे लेबर लॉ यानी कि ईपीएफओ में भी लाइव। कोई बात नहीं सिम्मी। हाँ तो याद रखना ये इसका आपको ढूंढ ढांड के नेट से मुझे बताना है कि कामा जी के साथ कौन गए थे। तो जाहिर सी बात है सी आंसर तो हो नहीं सकता, तो या तो मैडम कामा के साथ गए होंगे रावाजी राणा जी, या भाई गए होंगे कौन भाई श्याम जी कृष्ण वर्मा, या गए होंगे तारकनाथ दास जी। ठीक है, तो इस बात को आप बिल्कुल ध्यान रखना। स्टटगार्ट 1907। अच्छा एक और बात ध्यान रखना, इसी शहर में आ, मैडम कामा, मैडम बीकाजी कामा, मैडम बीकाजी कामा पूरा नाम, madam Bhikaji Cama unfurled Indian flag, unfurled Indian flag. तो पहली बार अगर भारतीय ध्वज यानी कि इंडियन फ्लैग कहीं लहराया गया, किसी भी स्थान पर फहराया गया, लहराया गया, that was the Stuttgart in Germany. वो जर्मनी का स्टटगार्ट शहर था। इन विच ईयर? 1907, 1907। इसे याद कर लो। इसलिए कामा जी की याद में हिंदुस्तान में बहुत कुछ है, Cama palace, Cama complex, Cama road, Cama Cama Cama. चलो next question, Which of the following is the famous novel written in 1869 by Nazir Ahmad Dehlvi? तो बताओ अठारह सौ उनहत्तर में लिखी गई नाजिर अहमद देहलवी का उपन्यास इनमें से कौन सा है? ट्विलाइट इन दिल्ली, मिरातुल उरूस या बाहिश्ती जेवर या city of Gems? D silent रहेगा, अकल मत लगा लेना अपनी। शिक्षा यादव आपके कमेंट शो हो रहे हैं मेरे सामने हैं, अब बताइए क्या आंसर लगेगा। कोई बात नहीं सम्मी।
कोई बात नहीं। अच्छा फीवर हो गया तो बेटे फीवर में भी पढ़, बुखार में भी बेटे पढ़, लिख मत कुछ भी, लेकिन वीडियो को थोड़ा दूर से बेटे देखता रहे, पढ़। यही डेडिकेशन चाहिए। जब तक आखिरी सांस है सिलेक्शन के लिए पढ़ाई हम नहीं छोड़ेंगे। सिम्मी का किस एग्जाम में सिलेक्शन हुआ है? उत्तराखंड पीएससी मैं लेक्चरर के लिए शायद, कंफर्म नहीं पता। अरे बच्चों के सिलेक्शन होते रहते हैं, मैं याद नहीं रखता हूँ। अभी अगर फोटो कोई भेज देता है तो स्टाफ को पकड़ा देते हैं, स्टाफ बेटे लगा देता कम्युनिटी पे। मैं तो बेटे सिलेक्शन देखने वालों में से नहीं, सिलेक्शन की तैयारी करवाने वालों में से हूँ। सिलेक्शन तो आप लोगों को देखना है बच्चे। हिंदी में क्वेश्चन नहीं आता। दिव्यांश राय जी, ये epfo स्पेशल सीरीज है, इसमें हिंदी इंग्लिश का ऐसा कुछ बेटे फॉर्मेट नहीं है, ठीक है। और अगर आप यूपीएससी पीसीएस के एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं तब भी आपको ऐसे कुछ महसूस होना नहीं चाहिए। आंसर लगाइए बी लगेगा, मिरात उल उरूस। तो मिरात उल उरूस नामक उपन्यास was written by the Nazir Ahmad Dehlvi in 1869। ये इतिहासकार भी हुए हैं, ये लेखक भी हुए हैं, बहुत जबरदस्त। तो मिरात उल उरूस, ये देखो 1869 में लिखी गई किताब, जिसका मतलब है द ब्राइड्स मिरर, यानी कि दुल्हन का आईना, ठीक है ना, दुल्हन का आईना, ब्राइड्स मिरर, दुल्हन का आईना। All the best Hasan, Vikas very good. हाँ बिल्कुल बेटे, एकता शर्मा। नेक्स्ट, अगला सवाल बताओ जरा। हाँ जी, Which one of the following statement about Cripps mission is not correct? Cripps अभियान के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? पहला, in March 1942 Cripps persuaded war cabinet to agree to a draft declaration. उन्नीस सौ बावन बयालीस मार्च में क्रिप्स अभियान मतलब आया, जो उस समय सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था, उसके बारे में कुछ मतलब बातचीत या फिर घोषणा करने के लिए। B, Jawaharlal Nehru and Sardar Patel represented Congress to negotiate with the mission. Jawaharlal Nehru और सरदार वल्लभ भाई पटेल को कांग्रेस की ओर से मतलब भेजा गया इसमें बातचीत करने के लिए। C, the mission offer dominion status after the war. इस अभियान के तहत भारत को अर्ध स्वराज की डोमिनियन स्टेटस ऑफर की गई कि आप अगर हमें सेकंड वर्ल्ड वॉर में सपोर्ट करें तो हम आपको आधी आज़ादी प्रदान कर देंगे। D, the mission offered formation of constitution making body after the war. और इस अभियान में यह भी कहा गया कि जैसे ही सेकंड वर्ल्ड वॉर यानी कि युद्ध खत्म होगा तो फिर आपको एक संविधान तैयार करने के लिए संस्था दी जाएगी। बताइए क्या आंसर लगेगा? वेरी गुड, अरे आंसर बिल्कुल भाई डंके की चोट पे लगा लो, ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ये इनकरेक्ट है, इसका मतलब तीनों करेक्ट है, यानी कि मार्च 1942 में आया ये क्रिप्स मिशन। इसका हेड कौन था? तो स्टेफोर्ड क्रिप्स, स्टेफोर्ड क्रिप्स।
1942 1942 में आया स्टेफोर्ड क्रिप्स। और जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल क्यों रिप्रेजेंट करेंगे, क्यों बातचीत करेंगे? क्योंकि जब गांधी जी ने बिल्कुल सिरे से नकार दिया कि बिल्कुल रिजेक्टेड क्रिप्स मिशन, उन्होंने क्रिप्स मिशन को नकार दिया और गांधी जी ने क्रिप्स मिशन को कहा PDC, post dated cheque. Gandhi ji ने कहा PDC, post dated cheque of bankrupt bank. ये एक कंगाल बैंक का पीडीसी पोस्ट डेटेड चेक है, यानी ऐसी बैंक का चेक है जो कंगाल हो चुकी है, इसलिए ये आज अपना काम आज करवा रहे हैं और चेक हमें नेक्स्ट टाइम का दे रहे हैं, कोई फायदा नहीं है इस चेक का। रितिका जैन गुड इवनिंग बेटा। तो बी इसका आंसर है। अच्छा, the mission offer dominant status, बिल्कुल करेक्ट है। इसमें मतलब कहा कि अगर इंडियंस हमें भारतीय सपोर्ट कर दें इन सेकेंड वर्ल्ड वॉर, दूसरे विश्व युद्ध में, तो हम उन्हें डोमिनेंट स्टेटस दे देंगे। Niharika ji where are you from, क्या आप होली क्रॉस स्कूल दरभंगा में पढ़े हो? नहीं बेटा, निहारिका बेटा यूपी से है, ये बच्ची हमारे पेड बैच में है। चलो बाकी निहारिका बेटा खुद बताएगी। अच्छा, और इसी यानी फर्स्ट टाइम क्रिप्स मिशन में ही ये कहा गया कि इंडिया में after this war constituent assembly की स्थापना होगी, constituent assembly will be established, constituent assembly. तो संवैधानिक सभा के बारे में अंग्रेजों ने अगर पहली बार अप्रूवल भी दिया तो क्रिप्स मिशन में कहा कि ऐसा हम करेंगे, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स को बिल्कुल अच्छे से आप बेटे याद कर लेना, इन्हें कभी बेटे भूलना मत। अगला क्वेश्चन, प्यारा क्वेश्चन है। During the tenure of which viceroy Imperial Agricultural Department was created and Agricultural Institute at Pusa was founded? किस वाइसरॉय के समय में इंपीरियल एग्रीकल्चर विभाग की स्थापना हुई, यानी साम्राज्यवादी कृषि विभाग की स्थापना हुई और एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट कृषि संस्था की स्थापना हुई पूसा में। <coughs> डफरिन, रिपन, कर्जन, हार्डिंग, क्या आंसर लगेगा? वेरी गुड जी, वेरी गुड। देखते हैं क्या आंसर लगेगा, क्या आंसर लगेगा। ऋषि सर घर चले गए? नहीं बेटे, घर तो खैर वो जाएंगे ही, अभी नहीं गए, कोई बात नहीं। बी के सुगंधा आंसर वैसे से मेजोरिटी में सी दे रहे हैं बच्चे, बहुमत जरूरी नहीं कि हर क्वेश्चन में मेजोरिटी यानी कि बहुमत एकदम सही हो, लेकिन इस क्वेश्चन में सही है। कर्जन के समय में ही एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की स्थापना हुई 1904 1904 में, 1904 1904 में। और कर्जन का टाइम पीरियड कब से लेके कब तक रहा, तो नाइन, 1899 से लेके 1905 तक, 1899 से लेके 1905 तक। प्रज्ञा शर्मा जी प्रणाम और आपको आशीर्वाद।
आज के समय में ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट किस नाम से जाना जाता है तो लिख लो, Indian agri Indian Council of Agricultural Research यानी कि आई सी ए आर, लिख लो आई सी ए आर, आई सी ए आर। अच्छा ये तो मैं नहीं आता, कोई बात नहीं बेटा। Hashtag miss you Rishi sir, अरे ऋषि सर को कुछ हुआ थोड़ी ना है जो मिस यू, वैसे हैशटैग मी टू, ठीक। हाँ, आईकार भी कहते हैं, Indian Council of Agriculture Research आज के समय में इसे जाना जाना जाता है, जो कि इसका नाम चेंज करके इसकी स्थापना की गई नाइनटीन ट्वेंटी नाइन, उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ उनतीस में। और इसके अगर हम हेड क्वार्टर की बात करें, मुख्यालय की मतलब इसकी बात करें तो इसका हेड क्वार्टर है आपका, मुख्यालय है न्यू दिल्ली, नई Delhi, Karol Bagh, Saint Michael school के पास Pusa road, Saint Michael school के पास Pusa road, Karol Bagh, New Delhi, New Delhi, Saint Michael school. Kanchan Singh बेटे गुड इवनिंग। जो बच्चे नए हैं वो सब्सक्राइब अवश्य करें और DEEBHA ACADEMY के टेलीग्राम को अवश्य बेटे ज्वाइन करें ताकि हर वीडियो का आपको पीडीएफ वगैरह मिले। और वैसे इसका पीडीएफ आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सर करंट अफेयर रिवीजन, अरे मैं ही करा दूंगा, क्यों टेंशन ले रहा हूँ। वो तो ऋषि सर ने मेरा थोड़ा भार बेटे वो कर दिया था कम कि करा के लिए, अब वो नहीं है, अगर वो नहीं कराएंगे तो मैं कराऊंगा, कोई बात नहीं। वैसे तो अगर वो चाहें तो शनिवार संडे में करंट अफेयर का रिवीजन करा ही सकते हैं, it is not a big deal. First time live है पायल, आ, मैंने आपकी रिकॉर्डेड देखती हूँ, very helpful for EPFO aspirant. Thank you बेटे पायल मेरे बच्चे। तो क्वेश्चन में देखो ना आप, लिखा है ना पूसा, तो ये पूसा रोड है, ये पूसा सड़क है जो कि करोल बाग में है, दिल्ली के करोल बाग में इसका हेडक्वार्टर सेंट माइकल स्कूल के पास है। Ritika Jain, thank you so much बच्चे। किसका गुड इवनिंग नहीं लिया मैंने? राज अब्बासी ले लिया बेटा, अब तो, अब तो बेटा खुश। चलो ये बताओ, हु फाउंडेड बहिष्कृत हितकारी हितकरणी सभा इन 1924? 1924 में बहिष्कृत हितकरणी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई? मदन मोहन मालवीय, गोविंद वल्लभ पंत और डॉक्टर एस के बोले या फिर डॉक्टर बी आर अंबेडकर? मेरे बच्चे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। कोई बात नहीं हसन, जब ले पाओ तभी लो। वैसे ये आप बेटे क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं। वेरी गुड आंसर लगेगा इसका D, doctor B R Ambedkar साहब के द्वारा 1924 में बहिष्कृत हितकरणी सभा की स्थापना हुई। बहिष्कृत हितकरणी सभा की स्थापना हुई। तो ये जिन बच्चों को नहीं पता ये नोट्स बनाओ अलग से, ठीक है, जैसे हिस्ट्री की नोटबुक अलग बनाओ, ठीक है, इस, इस प्रकार से। तो या फिर एक स्टैटिक जीके, जीके की कॉमन बना लो, ठीक।
आ, अच्छा, हिस्ट्री की अगर थ्योरी आपको मतलब पढ़नी है तो नीचे दिए गए नंबर पे कल बेटे कॉल लगा लेना, एक बजे के आसपास ये जो नीचे नंबर आ रहा है आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब ने इसकी मतलब स्थापना की। अगर हम लोग सिंपली इसमें मतलब बात करें क्यों की, तो इसकी स्थापना क्यों की होगी? For removing difficulty of the untouchables, यानी कि भारत में जो अस्पृश्यता थी, जो छुआछूत थी, जो ऊंच नीच का भेदभाव था, उसको खत्म करने के लिए इसकी मतलब स्थापना की। आप देख सकते हैं बहिष्कृत हितकारिणी सभा 20 जुलाई 1924, 20 जुलाई 1924, कहां पर इसकी स्थापना हुई तो बॉम्बे। कहां पर इसकी स्थापना हुई तो बॉम्बे। और इसका उद्देश्य क्या था? एजुकेट, ऑर्गेनाइज, एजिटेट, यानी पढ़ाओ लिखाओ, शिक्षित करो किन्हें? अनटचेबल्स को। तो यानी कि स्पेशली जो भी ग्रुप है दलित, अदर डिप्रेस्ड क्लासेस, अन्य पिछड़ा वर्ग, अगर हम बात करें अदर डिप्रेस्ड क्लासेस, अन्य पिछड़ा वर्ग। हिंदी में भी प्रूव्ड हो सकती है क्या थ्योरी? बिल्कुल हो सकती है बेटा। क्लासेस तो बेटे बाइलिंगुअल ही होती है। अभी तो बेटा हमारा स्टाफ छुट्टी पे है, इसलिए सिर्फ इंग्लिश में आ रहे हैं, ठीक। हाँ, ऑर्गेनाइज करो यानी आयोजन करो, सभी को इकट्ठा करो, और इकट्ठा करने के बाद फिर एजिटेट यानी कि विरोध करो। ज्योग्राफी की कोई अच्छी बुक मिल जाएगी बेटा आपको, हमारी बुक मिल जाएगी, अगर इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल नहीं हिंदी में बेटे मिल जाएगी मेरे बच्चे। इसके लिए कल बेटे आप एक बार व्हाट्सएप कर देना अकेडमी के ऑफिशियल पे। Which one of the following statement about the Indigo Revolt of 1859 is correct? बता दो भैया, अठारह सौ उनसठ में जो नील का विद्रोह हुआ उसके बारे में क्या सही है? It broke out at Poona और अहमद, अहमदनगर, यानी पूना और अहमदनगर में हुआ था ये विद्रोह। It was directed against money lender, ये बिल्कुल जमींदारों के खिलाफ था। It was supported by the intelligentsia of Bengal, यानी कि वहां के बंगाल के विद्वानों ने इसे समर्थन दिया। It was directed against the petty zamindar and ex employees of the planters, यानी कि जमींदार और जो, अ, मतलब बागान में जो पहले काम किया करते थे उनके विरुद्ध ये था। क्या आंसर लगेगा? शिखा जी आधे क्वेश्चन हो गए, आधे बेटे बाकी हैं। Thank you बेटे कंचन। नहीं शिखा मेरी बच्ची, शिक्षा कैसे इग्नोर कर सकते हैं बेटा आपको? अभी तो बेटे आइडिया नहीं है कि इंग्लिश वाली कब तक मिले, क्योंकि अभी तक हमने उसे प्रिंटिंग में नहीं भेजा है। अभी मैं एक दो हफ्ते का टाइम मिलेगा, फिर बेटे उसे प्रिंटिंग में भेज दिया जाएगा।
आंसर लगेगा इसका बेटा सी, ये करेक्ट है बिल्कुल सी। बंगाल के जो विद्वान थे उन्होंने इंडिगो रिवॉल्ट यानी कि नील का विद्रोह जो अठारह सौ उनसठ में हुआ उसको अपना समर्थन दिया। ये बहुत पॉइंट है, अच्छा बात है ये। और ये एट्थ क्लास की एनसीईआरटी में आपको साफ साफ लिखा हुआ मिल जाएगा। करेक्ट पूछा, हाँ मेरे बच्चे सब ना करेक्ट पूछा ये। चलिए इसके बारे में भी कुछ जान लेते हैं, वरना बोलोगे सर बहुत नाइंसाफी है। तो देखो इंडिगो रिवॉल्ट, इंडिगो विद्रोह अठारह सौ उनसठ में हुआ, इसे नील विद्रोह भी कहा जाता है। कहां से इसकी शुरुआत हुई? तो अगर देखा जाए तो भाई चौगाचा विलेज, चौगाचा गांव कहां पर है? बंगाल में नादिया। और जहां तक मुझे शायद पता है कि नादिया शायद हमारी ममता दीदी की विधानसभा की सीट है, एमएलए हैं शायद यहाँ से। और नादिया रीजन में ही टाटा कंपनी नैनो प्लांट लगाना चाहती थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। तो फिर टाटा कंपनी ने अपना नैनो प्लांट कहाँ लगाया? आनंद सिटी में, आनंद शहर में लगाया। आनंद सिटी, आनंद शहर, आनंद और सानंद दोनों में खेल लगा है गुजरात में। अच्छा, अठारह सौ उनसठ में ये हुआ, ठीक है ना। अब देखो यहां से मैं आपको एक काम की जानकारी प्रदान कराता हूं। इंडिगो प्लांटिंग यानी नील की खेतीबाड़ी जब शुरू हुई तो कब हुई? 1777, 1777 में। और इसे कौन लेकर आया? तो एक फ्रांसीसी व्यक्ति लेकर आया, फ्रेंच में लुइस बोनॉड। कौन लेकर आया? लुइस बोनॉड, लिख लो, Louis Bonald. He was the first indigo planter of Bengal. तो बंगाल में सबसे पहली बार नील की खेती बाड़ी भी किसने की? लुइस बोनॉड ने की, ठीक है, लुइस बोनॉड ने की। इसको बिल्कुल याद कर लेना, specially in the region of Gopal, ठीक है, गोलपारा और चंदन नगर हुगली, चंदन नगर हुगली, इसमें इसकी शुरुआत हुई, ठीक है। अच्छा जी, एक और बात यहां जरा आप मतलब समझना कि बंगाली मिडिल क्लास के जो मजदूर थे, ये भी पॉइंट याद कर लो। अगर देखो ये पूछा जा सकता है तो यूपीएससी और स्टेट पीसीएस अच्छे खासे एग्जाम में अगर ये पूछा जा सकता है कि इसे किन किन लोगों का समर्थन मिला, तो वहां बंगाल के विद्वान समझदार पढ़े लिखे लोगों ने किया, और बंगाली मिडिल क्लास फार्मर्स, मजदूर किसानों ने भी किया, यानी मध्यम वर्गीय मजदूर किसानों ने भी इस विद्रोह को समर्थन दिया। और देख लो बंगाली इंटेलेक्चुअल यानी कि बंगाली विद्वानों ने इसको समर्थन दिया। कौन? हरीश चंद्र मुखर्जी। इन्हों इनका एक अखबार निकलता था, तो हरीश चंद्र मुखर्जी जी के न्यूज़पेपर का नाम कर लो द हिंदू पैट्रियट। तो एक एडिशनल इंफॉर्मेशन और ले लो। एक एक क्वेश्चन में मैं जिस क्वेश्चन में आपको आठ आठ दस दस बीस बीस नॉलेज इंफॉर्मेशन दे सकता हूं बेटे, अवश्य दे रहा हूं, ठीक ठीक। हाँ हाँ, शायद उनका नंदीग्राम है, बिल्कुल भाई बिल्कुल। नंदीग्राम क्या सुभाष ग्राम क्या बंगाल में है? नंदीग्राम तो बंगाल में, सुभाष ग्राम नहीं पता बेटा।
हाँ ठीक है। फिर इसी विद्रोह का जिक्र एक और विद्वान ने किया, दीन बंधु मित्र, अपनी ही एक किताब नील दर्पण में, लिख लो। तो एक और विद्वान थे, तो नील दर्पण एक किताब है, बुक है, जो इंडिगो रिवॉल्ट नील के विद्रोह से संबंधित है, और दीन बंधु मित्र ने इसका किया जिक्र। और इसी किताब से इन्फ्लुएंस होकर गांधी जी लॉन्च्ड चंपारण सत्याग्रह, लिख लेना। तो अगर पूछा जाए कि चंपारण सत्याग्रह गांधी जी जो लेकर आए थे तो किससे इन्फ्लुएंस थे, किससे प्रभावित थे, तो नील दर्पण नामक बुक से थे। और चंपारण कब आया था? 1917, 1917। और चंपारण सत्याग्रह भी आपकी नील यानी इंडिगो कल्टीवेशन, नील की खेतीबाड़ी से ही संबंधित था। ठीक। If I get selected in any exam, I will do, uh, something special for DEEBHA ACADEMY and its followers whatsoever I can. बस आप सेलेक्ट हो जाए, यही बेटे हमारे लिए बहुत है। आपने समझ लो सब कुछ कर दिया, बाकी आप जो कुछ भी करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, आपकी अपनी अकेडमी है, हम कभी नहीं रोकेंगे, ना कोई स्टाफ रोकेगा। ठीक, चलो आ जाओ। ये बता दो जरा, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। The act prohibiting child marriages was passed in 1891 due to the efforts of, यानी कि बाल विवाह को रोकने के लिए अधिनियम जो 1891 में आया वो किनके एफर्ट से आया था, किनके प्रयासों से आया था? ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ज्योतिबा फूले, महादेव गोविंद रानाडे, एम जी रानाडे, ज्योतिबा फूले, केशव चंद्र सेन और भाई बैराम जी मालाबारी, केशव चंद्र सेन और महादेव यानी कि एम जी रानाडे। क्या आंसर लगेगा? प्यारा क्वेश्चन है और इस प्रकार का क्वेश्चन एक अच्छे लेवल के एग्जाम में ही आपसे मतलब पूछा जा सकता है, इसे लिख लो। लेकिन का, काफी सारे एग्जाम्स में आप मतलब समझ के चलिए कि ये एक्ट तो खैर आएगा ही आएगा कि भाई चाइल्ड प्रोहिबिटिंग मैरिज एक्ट कब आया इंडिया में, तो 1891, बाल विवाह को रोकने के लिए। आज भी बेटे कुछ बच्चों की शादी होती है जो सिर्फ एज में बेटे 24-25 साल के हो जाते हैं, लेकिन वो बाल बुद्धि हैं। ठीक, हाँ। बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंक्ति को छाया नहीं, फल लागे आती दूर। आंसर ए आ रहा है बड़ी मात्रा में, लेकिन कुछ बच्चे डी भी दे रहे हैं और बिल्कुल ये गलत, इसके साथ कोई नहीं है, आंसर सी लगा लो। केशव चंद्र सेन और भाई बहराम जी मालाबारी, एक भी बच्चा इसके साथ नहीं है। सोचो बेटे तुम सबका पोपट। सुदेश मैती जी बोलते हैं यस इज ट्रू, लगता है आपके ऊपर बेटे बहुत ज्यादा आप बीती या आँखों देखी वाली स्थिति है शादी विवाह को लेकर। गुड इवनिंग बेटे पूनम यादव, आ गई बेटे याद क्लास की है, पता है ना कि ये क्लास बेटे टेन फिफ्टीन सवा दस बजे होती है शुरू।
तो चाइल्ड मैरिज, बाल विवाह को खत्म करने के लिए ये सोशल रिफॉर्मर केसी सेन, केशव चंद्र सेन और भैया बैराम जी मालाबारी ने सबसे ज्यादा प्रयास किया। आगे से बेटे से ध्यान रखना। अच्छा, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के एफर्ट से 1856 में Hindu widow remarriage act pass किया गया। देख लेना, Hindu widow remarriage act, Hindu विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट आ जाए, हिंदू विडो रीमैरिजेज आ जाए, ऐसा कुछ आ जाए, और अगर ऑप्शन में ईश्वर चंद्र विद्यासागर है तो that is the great. Jyotiba Phule Satyashodhak Samaj, Jyotiba Phule Satyashodhak Samaj, Jyotiba Phule Satyashodhak Samaj की इन्होंने स्थापना की। लोअर कास्ट, निम्न वर्ग, निम्न जाति के लोगों के उत्थान के लिए, specially for girls, lower caste girls, Jyotiba Phule Satyashodhak Samaj 1867, sorry 1873, my mistake. M G Ranade किसके साथ अटैच थे? महागोविंद रानाडे किसके साथ थे? प्रार्थना समाज। ऐसे ही बेटे जब क्वेश्चन करोगे तभी आपके हो पाएंगे। अगर पढ़ते वक्त इंटरकनेक्टिविटी नहीं है तो कोई भी ऊपर वाला या ईश्वर का अवतार आपका सिलेक्शन नहीं करवा सकता। ठीक, ओके। प्रार्थना समाज, कैनिंग नहीं, डलहौजी, डलहौजी के समय में आए थे हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट, उसके बाद ही आए थे कैनिंग। प्रार्थना समाज, और बताया था ना प्रार्थना समाज के साथ एक महान आत्मा और संबंधित है, आत्माराम पांडुरंगा। आत्माराम पांडुरंगा। तो where you find the problem gentleman और जेंटल लेडीज। दीप्ति शर्मा बेटे नमस्कार। इससे पहले वाली क्लास क्यों हटा दी बेटा? वो हमने नहीं हटाई है, वो बेटा यूट्यूब को अपलोड करने के लिंक में दिक्कत आ गई है, तो उसे कल ले लेंगे फिर से, और हो सकता है शायद वो सुबह तक अपने आप अपलोड भी हो जाए। अब हम अपना पढ़ाई वो क्यों हटाएंगे बेटा बताओ जरा। सर आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने किया। वेरी गुड रविशंकर, आपने ऐसी बात बताई है जो मुझे पता नहीं थी। बरखा खंडेलवाल, बहुत बढ़िया। चलो अगला सवाल। ओहो, अगला सवाल तो इसी मिलेगा, होश उड़ा दे ये सवाल। In which year the All India Women's Conference held their first session? तो अखिल भारतीय महिला सम्मेलन का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था? ऑप्शन मतलब कब हुआ था? 1922, 1946, 1927, 1938। आंसर बताना है आपको, बहुत रफ्तार में है। नाम भूल जाते हैं, बार बार रिवीजन करो। वो कहावत याद रखो, पढ़ ले बेटा पढ़ ले वरना तेरे को फिर पढ़ना पड़ेगा। पढ़ ले बेटे, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। There is no substitute of hard work with smart work. All India, ये तो यूपीएससी का इतना फेवरेट क्वेश्चन है, स्टेट पीसीएस का, यूपी पीसीएस, बिहार पीसीएस, आप किसी भी एग्जाम में चले जाओ, ये तो सबसे प्रिय सवाल है। सर अकाउंट की एमसीक्यू मिल सकती है? अकाउंट की एमसीक्यू रितिका जैन जी जब एग्जाम होगा उससे पहले जो हमारी अकाउंट वाली मैडम है वो लेंगी, बिल्कुल मिलेगी बेटा, बस अब आप फॉलो करते चलो।
Very good, option number C 1927, all India women's conference. Homework लिखोगे? गृह कार्य दूं एक? चलो ये देखो, और प्रकार से कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं। ऑल इंडिया विमेन कॉन्फ्रेंस की स्थापना किसने की? तो लिख लो मार्गरेट कजिन्स, मार्गरेट बहनों ने, लिख लो मार्गरेट कजिन्स ने इसकी बेटे स्थापना की for the upliftment and betterment of women and children. इसका उद्देश्य भी लिख लो, इसका ऑब्जेक्टिव भी लिख लो, महिला और बच्चों के उत्थान के लिए, महिला और बच्चों के उत्थान के लिए ऑल इंडिया विमेन्स कॉन्फ्रेंस की स्थापना हुई कहां? मद्रास। ये होमवर्क था एक्चुअल में, लेकिन मैंने बता दिया मद्रास। सर पीसीएस के एग्जाम कितने एज तक दे सकते हैं? हर स्टेट का अलग अलग होता है, लेकिन मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टेट्स में जो नॉर्थ इंडिया में है उनमें बेटे मैक्सिमम एज है फोर्टी ईयर, चालीस साल, जैसे UP, Uttarakhand, Rajasthan, Bihar, like that, ठीक, झारखंड। ओके, चलिए अगला सवाल आपके सामने आता है इस क्लास का, बहुत ही प्यारा सवाल है जो कईयों का पोपट करा सकता है। In 1893 there occurred a split in the Arya Samaj on the issue of, मतलब अठारह सौ तिरानवे में आर्य समाज में किस बात को लेकर विवाद हो गया या आर्य समाज अलग हो गया? पहला ऑप्शन, पहला स्टेटमेंट समझ, मीट ईटिंग वर्सेस वेजिटेरियनिज्म, यानी कि मांसाहारी और शाकाहारी की बातों को लेकर। Caste system and widow remarriage, जाति व्यवस्था और विधवा पुनर्विवाहों को लेकर। अशुद्धि ऑफ कन्वर्ट्स, यानी कि जो लोग धर्म परिवर्तन करते हैं उनके शुद्धि के मामले के ऊपर। या फिर भाई anglicised versus Sanskrit based education, अंग्रेजी और संस्कृत आधारित शिक्षा को लेकर। जरा बताइए, सोच समझ के आराम से बताइए, कोई बात नहीं, जल्दी बताइए। और ज्यादा से ज्यादा बच्चों को बेटे कनेक्ट कीजिए इस क्वालिटेटिव एजुकेशन के साथ, जो कि आने वाले समय में इतिहास रचने लायक है। मेहनत कीजिए, पढ़ाई लिखाई कीजिए, फालतू की बातों में ध्यान नहीं दीजिए। मेहनत ही हाथों की चंद लकीरों में किस्मत का लेखा जोखा है। ध्यान से सुनना बेटा, ये बिल्कुल बेटे from the depth of my heart निकला है। हाथों की चंद लकीरों में किस्मत का लेखा जोखा है, मेहनत करो तो सब कुछ है, नहीं तो सब धोखा है। यानी कहने का मतलब ये कि अगर आपका किसी ने हाथ देखा और बोल दिया नहीं बेटे तू तो अधिकारी बनेगा, आप सारी जिंदगी इसी में बेटे जीते रहे कि मेरे को तो देख के बोल दिया किसी बहुत बड़े विद्वान ने, किसी बहुत बड़े पंडित ने, <coughs> ठीक है कि भाई ये तो अधिकारी बनेगा, मेहनत की नहीं, बेरोजगार रह गए बेटा। तो अगर कोई पंडित, कोई विद्वान अगर आपसे ये कहता है कि भाई आप ये बनोगे, आप वो बनोगे, उससे पहले मेरे सामने लाओ, मैं पूछूंगा भैया तेरे जो खानदान के लोग हैं, तेरे जो फैमिली के लोग हैं, वो सब बेरोजगार क्यों घूम रहे हैं? ठीक, मेहनत, हार्डवर्क।
चलिए इसका आंसर मैं बताता हूं। एक तो ये मुद्दा था मीट ईटिंग वर्सेस वेजिटेरियनिज्म, यानी आर्य समाज के जो लोग थे तो कुछ भाई मांसाहार को मतलब सही मानते थे कि नहीं मांसाहार में कोई दिक्कत नहीं है, मांस खाने में कोई दिक्कत नहीं है, और कुछ बोलते हैं नहीं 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 शुद्ध शाकाहारी ही सही है। तो एक तो ये मुद्दा था, था इसका मतलब जहां ऑप्शन नंबर वन है वो तो आंसर होगा ही होगा, तो इसका मतलब बी आंसर नहीं हो सकता। ठीक, कास्ट सिस्टम और विडो रीमैरिज इसको लेकर कोई विवाद नहीं थी, यानी कि वो जाति व्यवस्था को सभी जो भी आर्य समाज के मेंबर्स थे उस टाइम पे खत्म करना चाहते थे, और भाई उन्हें ना विडो रीमैरिजेस यानी कि विधवाओं के पुनर्विवाह में कोई दिक्कत भी नहीं थी और होनी भी नहीं चाहिए भाई। अच्छा, आर्य समाज का एस्टेब्लिशमेंट ईयर 1875 और फाउंडर इसके भाई संस्थापक थे स्वामी दयानंद सरस्वती, जिनका रियल नेम वास्तविक नाम था मूल शंकर। ठीक, शुद्धि ऑफ कन्वर्ट्स, हाँ बिल्कुल, वो जो कहते थे कि अगर कोई और रिलीजन से है किसी से है तो उसका भाई शुद्धिकरण होना चाहिए, प्यूरिफिकेशन होना चाहिए, इसमें भी सब एग्री थे। हाँ, लेकिन ये मुद्दा बहुत बड़ा था कि एंग्लिसाइज्ड वर्सेस संस्कृत एजुकेशन, कुछ मेंबर्स चाहते थे कि भाई सिर्फ मतलब हमें संस्कृत एजुकेशन के साथ साथ इंग्लिश, एंग्लिसाइज मतलब अंग्रेजी, एंग्लो आंग्ल इंग्लिश, अंग्रेजी में भी शिक्षा देनी चाहिए, वेस्टर्न एजुकेशन भी हमें लेकर आना चाहिए वैदिक एजुकेशन के साथ साथ, यानी संस्कृत एजुकेशन के साथ साथ, और कुछ इस बात का विरोध करते थे। ठीक, कोई बात नहीं रितु, स्वागत है आपका यहां पे भी। ठीक, अध्ययन मंत्रा भी अपना ही एक और बेटे प्लेटफॉर्म है टीचिंग एग्जाम्स के लिए, तो जिन बच्चों ने उसे फॉलो या सब्सक्राइब नहीं किया अवश्य बेटे फॉलो करें। वहां पे मैं मंडे और ट्यूसडे बेटे आता हूं, ठीक है, यूट्यूब पर। तो आंसर क्या लगेगा बच्चे, वन एंड फोर कौन से में है? ऑप्शन नंबर सी, तो लगा लो भाई ऑप्शन नंबर सी या सी फॉर चार्ली। ठीक, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। ओहो, ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है, I am so sorry, sorry Shaktimaan. हाँ जी बताओ जरा क्या आंसर लगेगा। इस प्रकार के क्वेश्चन आप बिल्कुल महसूस कर सकते हैं अच्छे अच्छे एग्जाम्स में। गुड इवनिंग एलावत। एक तरफ पर्सनैलिटीज हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर, आराम से देखें, पहले ही मैंने पहले ही बोलता हूं, पहले ध्यान से देखा करो। सिकंदर हयात खान, फजलुल हक और भाई खलीकुज्जमन, ये पार्टी हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग, कृषक प्रजा पार्टी, यूनियनिस्ट पार्टी और इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी। कि किस, किसका संबंध किसके साथ रहा, किस लीडर का संबंध किस पर्सनैलिटी का संबंध कौन सी पार्टी के साथ रहा।
कोई दिक्कत नहीं है शिखा, बस वीडियो देखा करो। वैसे तो अगर लाइव आओगे तो मुझे अच्छा लगेगा भारी से भारी मात्रा में, लेकिन अगर फिर भी नहीं आ पाते तो अवश्य बाद में देखें, लेकिन कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें कि सर मैं आपका सेशन लाइव नहीं देख पाती या देख पाता, लेकिन बाद में अवश्य देखती हूँ या देखता हूँ, ताकि मुझे भी पता रहे कौन से रेगुलर फॉलोअर है। जैसे बी के सुगंधा, जैसे शिखा भी बच्ची कुछ टाइम से, एन के अहलावत, प्रियंका कुमारी, राज अब्बासी, एक है हमारी बच्ची शिवानी दूंगा, एक है भाई शिक्षा यादव, एक है भाई सिम्मी, एक है ये बच्चा रोहित बर्नवाल, और एक और भी बच्चे हैं, एक सोनू कश्यप, कंचन सिंह। वेरी गुड। चलिए इसमें तो बेटे बत्ती गुल हो गई तुम्हारी बेटे, और मीटर बेटे चालू है। अरे मेरे नालायक बच्चों, आंसर इसका भी लगाओ, यानी वन का फोर है, यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग के साथ संबंध किसका है? खालिक कुज्जमन साहब का। इसके इस पाकिस्तान मुस्लिम लीग की स्थापना हुई after the partition of Pakistan 1947, Pakistan का बेटे विभाजन होने के बाद 1947 में। सेकंड का थ्री है, यानी कृषक प्रजा पार्टी के साथ कौन संबंधित है? फजलुल हक। यूनियनिस्ट पार्टी या यूनियन पार्टी ऑफ इंडिया के नाम से ये जो मतलब जानी गई है, इसके साथ संबंध है सिकंदर हयात खान साहब का, यानी थर्ड का टू। और एक ही बचा भाई independent labour party. Independent labour party France की भी है, स्कॉटलैंड की भी है, लेकिन ये इंडिया की है, तो independent labour party B R Ambedkar साहब। तो यानी कि फोर्थ का फर्स्ट इसे अच्छे से याद कर लेना, पीडीएफ आपको खैर मिली जाएगी, परेशानी की कोई बात नहीं है, लेकिन चलिए फिर भी कुछ आपको एक्स्ट्रा नॉलेज दे देता हूं। कृषक श्रमिक पार्टी, तो यानी कि जो पार्टी पहले कृषक प्रजा पार्टी के नाम से जानी जाती थी, आज के समय में उस पार्टी का नाम क्या है? कृषक श्रमिक पार्टी। ठीक है, समझ गए? Krishak Shramik party. Hit the like button बेटे। हर्ष और गुप्ता के बारे में कहां से पढ़ें, बिल्कुल अलग सवाल पूछ रही है बच्ची, तो उसके बारे में बेटे आ, हमारे वीडियोस भी आप बेटे मतलब देख सकते हैं, या आप सिर्फ और सिर्फ हिस्ट्री हिस्ट्री के लिए, सिर्फ एंशिएंट हिस्ट्री के लिए भी आप पेड बैच में बेटे एडमिशन ले सकते हैं। बहुत ही नॉमिनल फीस में आपको बेटे वो वीडियोस प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। अब आप बोलोगे सर अगर नॉमिनल ले रहे हो तो सर वो ना फ्री ऑफ कॉस्ट में तो नहीं बेटे, जिस पढ़ाई की जिस सेवा की कोई कीमत नहीं होती, यानी अगर आपने उसके लिए कोई वैल्यू नहीं पे की है तो हमें उसकी वैल्यू का एहसास नहीं होता, इसलिए। और फिर बेटे घोड़ा घास से दोस्ती करेगा, खाएगा क्या? कौन लीडर से संबंध है? फजलुल हक, फजलुल हक साहब। स्थापना इस पार्टी की हुई 1929 और डिसॉल्व इस पार्टी को एंड कर दिया गया, कृषक प्रजा पार्टी को समाप्त कर दिया गया 1958 1958 में। चलिए कुछ और इंफॉर्मेशन जाने, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की अगर हम बात करें तो बी आर अंबेडकर साहब ने इसकी स्थापना की ऑन 15 अगस्त 1936, 15 अगस्त 1936 को, ठीक है। और इस पार्टी ने अपोज किया, ध्यान रखना, इस पार्टी ने अपोज किया Brahmanical and capitalist structure in India, यानी कि ब्राह्मणवादी समाज और पूंजीवादी समाज का जो बेटे समाज में, सोसाइटी में जो डोमिनेंस था, यानी इन्होंने कहा कि नहीं भी सारी सोसाइटी, सारा समाज किन ब्राह्मणों के हिसाब से मतलब चलती है। एक और मैं यहां पर आपको कंसेप्ट समझा देता हूं जो कि यूपीएससी के द्वारा काफी बड़े स्तर पे आपसे मतलब पूछा जाता है, ध्यान देना इस कंसेप्ट को, बहुत शानदार है। व्हेन, ध्यान देना, when lower caste follow the culture of upper caste, जब निम्न जाति के द्वारा उच्च जाति की संस्कृति को अपनाया जाता है या वो उसे मतलब फॉलो करते हैं, ऐसे कंसेप्ट को हम लोग कहते हैं संस्कृताइजेशन। ये सोशोलॉजी समाजशास्त्र की बेटे बातें हैं, आप सिर्फ याद कर लो कि जब लोअर कास्ट के द्वारा जब अपर कास्ट यानी कि जब निम्न जाति के द्वारा जब उच्च जाति की बातों को अपनाया जाता है, कल्चर को अपनाया जाता है, संस्कृति को अपनाया जाता है, हम इसे कहते हैं संस्कृताइजेशन यानी कि संस्कृतिकरण, शुद्ध Hindi. But when any caste follow the culture of the Brahmans, ध्यान देना, लेकिन जब कोई भी जाति, चाहे वो शूद्र हो, क्षत्रिय हो, कोई भी हो, ठीक है, मतलब जो ब्राह्मण से नीचे, भाई ब्राह्मणों ने तो बोला है कि हम सबसे ऊपर है, हम सबसे उच्च है, है ना, ठीक। तो वैसे आज के समय में देखो, मेरा मानना ये, पहले के समय में भी मानना, जिसके पास ज्ञान है, जो विद्वान है, वो सब ब्राह्मण है, चाहे वो किसी भी कास्ट, जाति, धर्म से संबंध रखते हो। और मैं आज मैं बेटे खुद एक मतलब ब्राह्मण फैमिली को बेटे बिलोंग करता हूँ, और मेरी फैमिली के साथ इस बात को लेकर बहुत इश्यू भी मतलब रहते हैं कि नहीं आप मतलब, अ, मतलब एकदम ऐसे बोलते हैं कि ऑल, ऑल आर इक्वल, क्योंकि मैं कुछ भी होने से पहले मैं आज यह क्लियर कर देना चाहता हूं, I am a teacher and pure hearted teacher. मैं एक सिर्फ और सिर्फ एक शिक्षक हूं, टीचर हूं। टीचर का मुख्य काम है, पहला काम है to maintain equality in society at global level, यानी कि समाज में वैश्विक स्तर पर समानता पैदा करना या समानता रखना, बाकी मुझे मेरा कोई संबंध नहीं है। तो जब कोई भी जाति ब्राह्मण के कल्चर को फॉलो करती है, इसे कहते हैं, लिख लो अगर कभी पूछ लिया जाए, ब्राह्मणाइजेशन, ब्राह्मणीकरण, ब्राह्मणाइजेशन, ब्राह्मणीकरण, ब्राह्मणाइजेशन, ब्राह्मणीकरण, ठीक है। तो इसे बिल्कुल जीवन में उतार लो। ये बेटे कंसेप्ट आपको कभी पता नहीं, कोई दोबारा कहीं मिले या ना मिले, ठीक, ओके।
तो ये अगर ये पूछा जा सकता है तो वो भी पूछा जा, जा सकता है, ठीक है। अच्छा, इस पार्टी के एक और याद कर लेना कि भाई और भी फाउंडर थे, एन शिवराज और यशवंत अंबेडकर, छापो। यानी कि भैया लेबर पार्टी जो आई थी, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी जो मतलब आई थी, उसके एक और फाउंडर, एक और संस्थापक थे एन शिवराज और Yashwant Ambedkar. Sociology paper two, this type question came UPSC. बेटा पेपर टू जो समाजशास्त्र या सोशोलॉजी का होता है वो इंडियन सोशोलॉजी होते हैं, और पेपर वन जो होता है वो सिर्फ सोशोलॉजी होता है। Yes, father of Indian sociology हटाओ, यहीं लिख लो, फादर ऑफ इंडियन सोशोलॉजी। अब भारतीय समाजशास्त्र के पिता, ये क्वेश्चन भी बड़े जीएस में या फिर जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से कहीं भी आ सकता है, तो लिख लो GS Ghurye, GS Ghurye, G H U R I Y E, G S Ghurye, father of sociology. Indian sociology ना लिखा हो, सिर्फ सोशोलॉजी लिखा हो, समाजशास्त्र के पिता या पापा Auguste Comte, Auguste Comte, father of sociology Auguste Comte, ठीक है, अच्छे से याद कर लो। अच्छा, कुछ और भी इंफॉर्मेशन है क्या? हाँ, यूनियनिस्ट पार्टी की अगर हम बात करें तो इसके फाउंडर देखो सिकंदर हयात खान, सिकंदर हयात खान जो ऑप्शन में भी थे, याद कर लो। और ये और भी लोग हैं जो उनके साथ जुड़े थे, जैसे कि फजली हुसैन, सर शाहब उद्दीन, मोहम्मद हुसैन शाह, और ये सर छोटू राम, लिख लो सर छोटू राम हरियाणा से रहे हैं, सर छोटू राम हरियाणा से रहे हैं। तो जिन बच्चों के हरियाणा के पेपर लगे हुए हैं वो अवश्य कर लें, क्योंकि हरियाणा स्पेशल जीके में या फिर हरियाणा जीके स्पेशल में ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपसे पूछ लिया जाता है। सर छोटू राम हरियाणा से सोशल रिफॉर्मर, समाज सुधारक रहे हैं। चलिए नेक्स्ट, और भी कोई इंफॉर्मेशन थी क्या? Next, in context of accounting, देखो भाई अकाउंटिंग के वैसे क्वेश्चन तो मैं आपके सामने ला सकता हूं जो कि पूछे जा सकते हैं और जहां मुझे एक्सप्लेनेशन की खास आवश्यकता नहीं है। In context of accounting standard the term NFRA stands for, बता दो अकाउंटिंग के मामले में एनएफआरए की फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन आपके सामने, जरा बिल्कुल चीते की रफ्तार में आंसर दीजिए, किसका आंसर सही होगा देखते हैं। अरे बी के सुगंधा, अगर बेटा तूने सच बोला है तो जरा इसका भी बेटा सच्चाई के साथ आंसर दे दे। हाँ होती है बेटा सुभाष चंद्रा जी, बिल्कुल होती है। नीचे दिए गए नंबर पे आप सारी जानकारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं मेरे बच्चे।
आंसर लगा लीजिए, सी लगेगा, नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी, राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण, राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण, इसे याद कर लेना। चलिए इनके बारे में भी को समझ लेते हैं, कोई इमेजेस से हमें जल्दी याद होता है। अगर हम भाई एनएफआरए की मतलब बात करें, देखो समझना, अगर हम एनएफआरए की बात करें सिंपली, तो एनएफआरए एक इंडिपेंडेंट रेगुलेटर बॉडी है, ध्यान रखना, ऑडिटिंग और अकाउंटिंग को देखने के लिए, यानी लेखा जोखा की देखरेख के लिए कि वो स्टैंडर्ड है या नहीं। और ये अंडर कंपनीज एक्ट 2013 के तहत इसकी स्थापना हुई थी। कंपनीज एक्ट 2013 के अंतर्गत ये आती है। और इसने काम करना कब से स्टार्ट किया एनएफआरए ने, तो लिख लेना, came into existence as a legal body in 2018, यानी कि 2018 में इसने काम करना शुरुआत की, ठीक है। और इस कोई एक आईएएस ऑफिसर ही इसका अध्यक्ष हो सकता है, ध्यान रखना, एक आईएएस ऑफिसर ही एनएफआरए का अध्यक्ष हो सकता है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो कस्तूरबा गांधी मार्ग, न्यू दिल्ली, नई दिल्ली, इंडिया गेट के गोल चक्कर के पास, ठीक है। तो जब दिल्ली घूमने के लिए आओ तो कस्तूरबा गांधी मार्ग, ये वही मार्ग है जो कि बेटे थैली में इंडिया गेट के पास सीपी कनॉट पैलेस के लिए जो रास्ता जाता है, वहीं आपको ये राइट हैंड पर बेटे मिल जाएगा। जाते वक्त ये कौन सा एनएफआरए आपको दूर से ही दिखाई दे जाएगा, बड़ा सा बोर्ड लगा होगा, तो इसके बारे में भी जानकारी इससे ज्यादा आवश्यक नहीं है, ठीक है। चलिए अगला सवाल, अगले क्वेश्चन, अगले प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। ओ, तो आखिरी सवाल था, कोई बात नहीं, इट्स ओके। तो ये एक सेशन था जो मैंने बहुत टाइम के बाद पूरी एनर्जी, पूरी ऊर्जा के साथ लिया, और आगे कोशिश रहेगी कि बेटा इसी हिसाब से हम लें, ठीक है। यस लुटियंस दिल्ली में तो कल एक तो सिक्स ए एम सुबह छः बजे करंट अफेयर की क्लास मिलेगी मिलेगी किसी भी कीमत पर, जमीन आसमान इधर से उधर हो जाए, ठीक है। क्या सर इतना डिटेल एड्रेस, अरे जो आता है वो तो बता ही देता हूँ, ठीक है। और बाकी तो आ, कल कल वन पी एम एनवायरमेंट और इकोलॉजी, ठीक है, एनवायरमेंट और इकोलॉजी एक पी एम, तो वन पी एम इसके लिए आप रहना रेडी। एनवायरमेंट और इकोलॉजी, ये टाइमिंग नोट कर लो, आप चाहे किसी भी एग्जाम को हिंदुस्तान में टारगेट कर रहे हो, ठीक है, तो एनवायरमेंट और इकोलॉजी के बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन होते हैं। आ, बेटा स्लॉट अभी नहीं निकल पा रहा शिक्षा इस, ताकि मैं रात को करीबन दो क्लास दे पाऊँ। नाइन पी एम नौ बजे वही जो हमारी यूपी पीसीएस और पीसीएस एग्जाम्स के लिए जो चल रही है पॉलिटी और हिस्ट्री की सीरीज, उनमें से कोई एक क्लास होगी। और टेन पी एम epfo हो गई होगा।
टेन फिफ्टीन पी एम, सवा दस बजे टाइमिंग है। किस चीज़ का एग्जाम है बेटा ये तो बताओ। वैसे मिनिमम एट मंथ का बेटे आप करंट अफेयर पढ़ लेना, कम से कम आठ महीने का, ठीक है। और ये पीडीएफ क्वेश्चंस की आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और बाकी बेटा DEEBHA ACADEMY के टेलीग्राम पर मिल जाएगी। चलिए, thank you so much, good night. कर दिया बेटा आठ महीने की करंट अफेयर।